दोस्तों, आज की प्रॉपर्टी काफ़ी शानदार है। अभी तक फॉलो नहीं किया था फॉलो ज़रूर कर लें मुझे टेलीग्राम, Instagram, Facebook और यूट्यूब पर। देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कॉलोनी है, रोड बनी हुई है पक्की। पिचासी गज की डेढ़ मंजिल की प्रॉपर्टी है। इसके अंदर आपको टू व्हीलर की पार्किंग मिल जाती है दोस्तों। देख पा रहे हैं पूरे मकान में टाइल वर्क आपको देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। ये देखिए दोस्तों, जो पहला कमरा रहने वाला है लगभग दस बाई ग्यारह का रहेगा। प्रॉपर विंडो दी गई है, प्रॉपर वेंटिलेशन मिल जाता है। इसके अंदर खास बात क्या है दोस्तों, टॉयलेट और बाथरूम सेपरेट दिया गया है। काफ़ी लोगों की डिमांड रहती है कि सेपरेट टॉयलेट बाथरूम होना चाहिए, तो उनके लिए ये काफ़ी शानदार प्रॉपर्टी है। बिल्कुल सेपरेट पोर्शन है दोनों के दोनों। ऊपर तक टाइल वर्क आपको देखने को मिल जाता है और बाहर का पोर्शन जो है बिल्कुल सेपरेट दिया गया है। देख सकते हैं ये पोर्शन बिल्कुल अंदर जैसे आप एंटर करते हैं तो एक सेपरेट डोर दिया गया है। तो अगर बाहर से कोई रिलेटिव आते हैं, बाहर से बाहर जाना चाहते हैं तो अंदर तक आने की ज़रूरत नहीं है। और देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा स्पेस आपको किचन के सामने मिल जाता है। प्लस एक कमरा आपको मिल जाता है पीछे जो काफ़ी बड़ा रहने वाला है। रूम के साइज़ की बात करें तो पीछे वाला लगभग बारह बाय चौदह का रूम रहेगा। बहुत ही शानदार आपको स्पेस मिल जाता है पीछे वाले कमरे का। किचन जो रहने वाली है दोस्तों, आपको मॉड्यूलर किचन मिलने वाली है, जिसमें आप देख पा रहे हैं जो कैबिनेट्स की क्वालिटी है वो लोहे की दी गई है। प्लस आप देख पा रहे हैं सीढ़ियों पर काफ़ी शानदार वर्क मिल जाता है आपको, प्लस एसएस की रेलिंग्स मिल जाती हैं। और आप देख पा रहे हैं पूरे में आपको टाइल वर्क देखने को मिल जाता है। प्रॉपर्टी जो रहेगी जड़ से है, मतलब कि ज़मीन भी आपकी रहेगी और छत भी आपकी रहने वाली है। ऊपर भी आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी फ्रंट में आप देख पा रहे हैं कि एसएस की रेलिंग्स मिल जाती है। कॉलोनी देखिए काफ़ी शानदार कॉलोनी है, पक्की रोड्स बनी हुई हैं। हाईवे से 300 से 400 मीटर की दूरी एन एच नाइन्टी वन से लालकुआ गाजियाबाद के पास की प्रॉपर्टी है। ऊपर भी आप देख पा रहे हैं टॉयलेट बाथरूम बना के दिया जा रहा है। एक टॉयलेट बाथरूम नीचे है जो कि सेपरेट है, ऊपर आपको अटैच मिल जाता है। प्लस आप देख पा रहे हैं एक कमरा ऊपर भी आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर भी प्रॉपर विंडो दी गई है। काफ़ी बड़ा रूम आपको ऊपर भी देखने को मिल रहा है। तो नीचे दो रूम है, ऊपर भी आपको एक रूम मिल जाता है। प्लस नीचे टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है, ऊपर भी देखने को मिल रहा है। पिचासी गज की प्रॉपर्टी है और काफ़ी जेन्युइन है। बिजली पानी जैसी सारी फैसिलिटी है। आसपास का एरिया सारा रेसिडेंशियल है, आप देख ही पा रहे हैं। इतनी जेन्युइन प्रॉपर्टी ईजिली मिलती नहीं है। पिचासी गज के अंदर आपको ये जड़ से मिल जाती है, ज़मीन भी आपकी और छत भी आपकी रहने वाली है। अगर हम बात करें प्राइस की तो thirty nine lakh rupees demand रखी गई है। प्राइस नेगोशिएबल है दोस्तों। बाकी 80 परसेंट लोन की सुविधा हो जाएगी, 20 परसेंट दे के आप मकान में शिफ्ट हो सकते हैं। बहुत ही जेन्युइन प्रॉपर्टी है। देख सकते हैं लोहे की आपको यहाँ पर मॉड्यूलर किचन मिल जाती है। दीमक का खतरा लाइफ टाइम नहीं रहने वाला। कमरे का साइज़ देख लीजिए दोस्तों, काफ़ी शानदार कमरे का साइज़ मिल जाता है। दो कमरे नीचे मिल जाते हैं, एक कमरा ऊपर मिलने वाला है। और देख पा रहे हैं स्पेस पिचासी गज के हिसाब से काफ़ी शानदार मिलने वाला है। इससे सस्ती डेढ़ मंजिल की पिचासी गज में प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी, कहीं भी आप सर्च कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फॉलो नहीं किया तो फॉलो ज़रूर कर लें दोस्तों।